Hello everyone, welcome to SuccessWithRai Academy. 7 August 2021 के दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे मेन हेडिंग जो दैनिक जागरण ने बनाई है कि राजीव गांधी नहीं, अब होगा मेजर ध्यानचंद खेल खेल रत्न पुरस्कार। अभी तक आप जो खेलों में सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार माना जाता है वो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार माना जाता था। अब उसका नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया है। और ये इसलिए किया गया है क्योंकि जो टोक्यो ओलंपिक है इसमें दोनों ही वर्ग ने, यानी कि पुरुष वर्ग और महिला वर्ग की हॉकी टीमों ने बेहद शानदार प्रदर्शन किया। हालांकि महिला हॉकी टीम चौथे स्थान पर रही क्योंकि ग्रेट ब्रिटेन ने ग्रेट ब्रिटेन ने उसे 4-3 से हरा दिया और कांस्य पदक जीत लिया ब्रिटेन ने। फिर भी जो महिला हॉकी टीम है वो चौथे स्थान पर रही है और पुरुष हॉकी टीम ने कांस्य पदक जीता है, कांस्य पदक जीता है 41 साल बाद। तो ये एक बड़ी उपलब्धि मानकर इस खेल का नाम बद-, इस खेल पुरस्कार का नाम बदला जा रहा है। आपको पता होना चाहिए कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की स्थापना उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में की गई थी और अभी तक ये 45 खिलाड़ियों को दिया जा चुका है। इस पुरस्कार के तहत खिलाड़ियों को प्रशस्ति पत्र, मोमेंटो और 25 लाख रुपए की राशि दी जाती है। अब ये जो खेल रत्न पुरस्कार जिनके नाम पर किया जा रहा है मेजर ध्यानचंद, उनके बारे में जान लेते हैं। मेजर ध्यानचंद का जन्म 29 अगस्त 1905 को प्रयागराज में हुआ था। अब 29 अगस्त को इनका जन्म हुआ था, इसलिए राष्ट्रीय खेल दिवस इन्हीं के जन्म दिवस के अवसर पर मनाया जाता है। ये भी आपको पता होना चाहिए। राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? 29 अगस्त को। किसके जन्मदिन के उपलक्ष्य में? मेजर ध्यानचंद के जन्मदिन के उपलक्ष्य में। अब उन्होंने एक सौ पिचासी मैचों में, यानी मेजर ध्यानचंद ने एक सौ पिचासी मैचों में 570 गोल किए थे। 1928 एम्स्टर्डम, 1932 लॉस एंजलिस व 1936 बर्लिन ओलंपिक की स्वर्ण पदक विजेता टीम के वे सदस्य थे। उनके नाम से पहले ही Dhyanchand life time achievement award दिया जाता है। बर्लिन ओलंपिक के बाद उनके खेल से अभिभूत होकर जर्मन तानाशाह हिटलर ने उन्हें अपने देश की नागरिकता का प्रस्ताव दिया था, जिसे उन्होंने नकार दिया था। तो इस पूरे न्यूज़ के बारे में आपको पता चल गया। नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। चीन सेना ने गोगरा से अस्थायी निर्माण भी हटाए।
पूर्वी लद्दाख में वास्तविक नियंत्रण रेखा और सैन्य टकराव खत्म करने की दिशा में बड़ा कदम उठाते हुए भारत और चीन ने गोगरा इलाके से अपने सैनिकों को पीछे हटा लिया है। दोनों देशों ने गोगरा में एलएसी के पेट्रोलिंग पॉइंट 17 ए से सैनिकों को पीछे हटाने के साथ ही इस अग्रिम मोर्चे पर बनाए गए सभी अस्थायी निर्माण और बुनियादी ढांचे को भी ध्वस्त कर दिया है। गोगरा के इस पेट्रोलिंग पॉइंट पर बीते पंद्रह महीने से दोनों देशों के सैनिक टकराव की स्थिति में थे। सैनिकों को पीछे हटाने के साथ ही दोनों देश एलएसी के पर बाकी बचे इलाकों से भी गतिरोध को हल करने में जुटे हुए हैं। और ये फैसला कब आया है? बारहवें दौर की बातचीत के बाद। जब बारहवें दौर की बातचीत के बाद इन दोनों देशों में सहमति बनी है, उसके बाद ये फैसला आया है। अब जो कल की जो सबसे मेन न्यूज़ थी उस पर आते हैं कि महंगाई का खतरा लेकिन ग्रोथ प्राथमिकता, यानी कि कल जो मौद्रिक नीति पेश की गई है आरबीआई के द्वारा, उस पर है ये न्यूज़। तो जो मौद्रिक नीति की इसमें समीक्षा की गई है, तो ये न्यूज़ बिजनेस पेज पर भी है, लेकिन उस आर्टिकल को भी हम इसी न्यूज़ में डिस्कस कर लेंगे। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि ये पेश जो की गई है वो किसके द्वारा की गई। ये आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास द्वारा पेश की गई है, जो आरबीआई के 25वें गवर्नर हैं। चालू वित्त वर्ष की तीसरी मौद्रिक नीति समीक्षा शुक्रवार को पेश करते हुए आरबीआई के गवर्नर डॉक्टर शक्तिकांत दास ने महंगाई के खतरे के बावजूद आर्थिक विकास दर की रफ्तार को तेज करने का विकल्प चुना है। अब यहाँ पर मौद्रिक नीति और आर्थिक विकास दर और साथ ही आरबीआई तीनों के बारे में जानकारी ले लेते हैं। तो सबसे पहले मौद्रिक नीति के बारे में जानते हैं। मौद्रिक नीति से अभिप्राय केंद्रीय बैंक के नियंत्रण में लिखितों के उपयोग से है, जिससे कि मुद्रा और ऋण की उपलब्धता, लागत और उपयोग को नियंत्रित किया जा सके। इसका उद्देश्य कम और स्थिर मुद्रास्फीति तथा विकास को बढ़ावा देने जैसे विशिष्ट आर्थिक लक्ष्यों को हासिल करना होता है। यानी कि अगर बाजार में महंगाई हो रही है तो उसको किस तरीके से नियंत्रित किया जाए और क्या-क्या उसके प्रावधान होते हैं, तरलता को कम करने के लिए, मुद्रा को संभालने के लिए, इन सब बातों के लिए ही मौद्रिक नीति पेश की जाती है। मौद्रिक नीति का उद्देश्य मूल्य स्थिरता का सामान्य अर्थ है। बाजार में उत्पादों के मूल्य में तेज गिरावट या बढ़ोतरी को रोकना। कभी-कभी महंगाई बहुत बढ़ती है या फिर मूल्य कभी गिरता है, तो दोनों को नियंत्रित करने के लिए ही मौद्रिक नीति लाई जाती है। परंतु मौद्रिक नीति से में रोजगार सृजन को वित्तीय मूल्य स्थिरता के लक्ष्य के बाद ही स्थान दिया जाता है। विकास मौद्रिक नीति देश की आर्थिक नीति का एक महत्वपूर्ण घटक है। जिस नीति के अनुसार किसी देश का मुद्रा प्राधिकारी मुद्रा की आपूर्ति का नियमन करता है, उसे मौद्रिक नीति कहते हैं। इसका उद्देश्य राज्य का आर्थिक विकास एवं आर्थिक स्थायित्व सुनिश्चित करना है।
अब इसमें एक पॉइंट और आया था हमारे लिए जानने के लिए कि आर्थिक विकास दर, आर्थिक विकास दर क्या होता है, यानी कि बीते साल अगर हम देखें तो भारत की जो जीडीपी है वो सात दशमलव तीन फीसदी की गिरावट उसमें दर्ज की गई थी। अब विश्व बैंक ने अनुमान जताया है कि 2021 में भारत, भारतीय अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर आठ दशमलव तीन फीसदी रह सकती है और 2022 में सात दशमलव पाँच फीसदी रह सकती है। आप ऐसे समझ सकते हैं कि जो किसी देश की आर्थिक गति को ही उसके आंकड़े पेश करना आर्थिक वृद्धि दर के तहत ही किया जाता है। अब इसमें बताया जा रहा है कि मौद्रिक नीति की समीक्षा करने के लिए गठित समिति की तीन दिनों की बैठक में यह फैसला लिया गया है कि अभी ब्याज दरों को स्थिर ही रखा जाएगा और कर्ज को निचले स्तर पर ही बनाए रखने की कोशिश होगी। लिहाजा आरबीआई ने कर्ज की दरों को तय करने वाले रेपो रेट को चार फीसदी ही बनाए रखने का ऐलान किया है। हालांकि चालू वित्त वर्ष के लिए महंगाई दर के अनुमान को पूर्व के पाँच दशमलव एक फीसदी से बढ़ाकर पाँच दशमलव सात फीसदी कर दिया गया है। इस अवधि के लिए आर्थिक विकास दर के लक्ष्य को नौ दशमलव पाँच फीसदी पर ही स्थिर रखा गया है। अब यहाँ पर कुछ पॉइंट हैं, ये देख लेते हैं कि रिवर्स रेपो रेट को तीन दशमलव तीन पाँच फीसदी और बैंक रेट को चार दशमलव दो पाँच फीसदी बनाए रखा गया है। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज एक्विजिशन प्रोग्राम के दूसरे चरण यानी कि जी सैप टू में पच्चीस पच्चीस हजार करोड़ की दो नीलामी होगी। कोरोना महामारी के बीच विकास को बनाए रखने के लिए आरबीआई उदार रुख अपनाएगा। रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट के बारे में आपको अलग से वीडियो में बताया जाएगा, जो बैंकिंग सीरीज अभी स्टार्ट की जाएगी उसमें। नेक्स्ट न्यूज़ है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में भारत की दावेदारी पर बदल रहा अमेरिका। इस न्यूज़ में बताया गया है कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य के तौर पर भारत की दावेदारी को लेकर अमेरिका का रुख बदल रहा है। यह सवाल इसलिए उठ खड़ा हुआ है क्योंकि शुक्रवार को इस बारे में अमेरिकी विदेश मंत्रालय ने जो बयान दिया है वो पिछले पाँच छह वर्षों के रवैये से अलग है। उसमें कहा गया है कि अमेरिका यूएनएससी के विस्तार का समर्थन करता है, लेकिन दूसरे देशों को वीटो करने का अधिकार देने के पक्ष में नहीं है। अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा ने बराक ओबामा से लेकर डोनाल्ड ट्रंप ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यानी कि UNSC, United Nation Security Council में भारत की स्थायी सदस्यता की दावेदारी का समर्थन किया था। अमेरिकी विदेश मंत्रालय के बयान पर भारत ने कोई आधिकारिक प्रतिक्रिया नहीं दी। हाल के महीने में विदेश मंत्री एस जयशंकर की अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन से तीन बार मुलाकात हुई। दोनों के बीच विस्तार से द्विपक्षीय रिश्तों पर चर्चा हुई, लेकिन यूएनएससी के विस्तार के मुद्दे पर कोई चर्चा नहीं हुई है।
अब इसमें आप ये समझ सकते हैं संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद को पहले समझिए कि ये क्या है। देखिए, सुरक्षा परिषद या, या संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद संयुक्त राष्ट्र की सबसे महत्वपूर्ण इकाइयों में से एक है, जिसका गठन आप कह सकते हैं कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर जो हुई थी 1945 में, उसके बाद किया गया था, यानी कि 1945 के बाद किया गया था। सुरक्षा परिषद में पांच स्थायी सदस्य हैं, अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, रूस और चीन इसके स्थायी सदस्य हैं और इन्हीं के पास वीटो पावर भी होती है, यानी कि अगर कोई मामला आया इनके सामने और किसी एक देश ने भी मना कर दिया तो फिर वो मामला पास नहीं हो पाता है। इन देशों की सदस्यता दूसरे विश्व युद्ध के बाद के शक्ति संतुलन को प्रदर्शित करती है। इन स्थायी सदस्य देशों के अलावा 10 अन्य देश दो-दो साल के लिए स्थायी सदस्य के रूप में सुरक्षा परिषद में शामिल किए जाते हैं। स्थायी और अस्थायी सदस्य बारी-बारी से एक-एक महीने के लिए परिषद के अध्यक्ष बनाए जाते हैं। अस्थायी सदस्य देशों को चुनने का उद्देश्य सुरक्षा परिषद में क्षेत्रीय संतुलन को कायम रखने का मसला होता है। अस्थायी सदस्य के लिए सदस्य देशों द्वारा चुनाव किया जाता है। इसमें पांच सदस्य एशियाई या अफ्रीकी देश से, दो दक्षिण अमेरिकी देश से, एक पूर्वी यूरोप से और दो पश्चिमी यूरोप या अन्य क्षेत्रों से चुने जाते हैं। तो अब आपको ये समझ में आ गया होगा यूएनएससी का कार्य क्या है या परिषद क्या है। अब आपको कमेंट बॉक्स के माध्यम से ये बताना है कि यूएनएससी में भारत कब सदस्य बना था। नेक्स्ट न्यूज़ है कि भारत, श्रीलंका व मालदीव ने की उप एनएसए स्तर की पहली बैठक। भारत, श्रीलंका और मालदीव के बीच पहली बार उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार स्तर की वर्चुअल बैठक हुई है। बुधवार को हुई बैठक का लक्ष्य समुद्री एवं तीनों देशों के बीच सुरक्षा मामलों पर करीबी सहयोग तैयार करना था। यह बैठक श्रीलंकाई सेना प्रमुख एल एच एस सी सिल्वा की अध्यक्षता में हुई थी। भारत के उप एनएसए पंकज सरन और मालदीव के एनएसए कार्यालय के सचिव एसात नुसीन वाहिद ने बैठक में भाग लिया था। बांग्लादेश, मॉरिशस और सेशल्स पर्यवेक्षक के रूप में मौजूद रहे। बैठक में कोलंबो सुरक्षा कॉन्क्लेव के तहत सहयोग के चार स्तंभों की पहचान की गई। इसमें समुद्री सुरक्षा और संरक्षा, आतंकवाद एवं कट्टरपंथ, तस्करी एवं संगठित अपराध और साइबर सुरक्षा शामिल है। नेक्स्ट न्यूज है, कतर के विशेष प्रतिनिधि मुतलाक नई दिल्ली पहुंचे हैं। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यूएनएससी में अफगानिस्तान के मुद्दे पर चर्चा शुरू होने के साथ ही कतर के विदेश मंत्री के विशेष प्रतिनिधि मुतलाक बिन माजेद अल कहतानी नई दिल्ली पहुंचे हैं।
अल कहतानी का नई दिल्ली पहुंचना इसलिए महत्वपूर्ण है न कि सिर्फ एक दोहे में चल रही अफगान शांति वार्ता में अहम भूमिका निभा रहे थे, बल्कि माना जा रहा है कि पूर्व में भारत का तालिबान से संपर्क कराने में भी उनकी अहम भूमिका थी। विदेश मंत्रालय के सूत्रों ने बताया कि अल कहतानी ने शुक्रवार को विदेश मंत्रालय के संयुक्त सचिव पाकिस्तान, अफगानिस्तान और ईरान जेपी सिंह से मुलाकात की और उन्हें शांति वार्ता की मौजूद स्थिति के बारे में बताया और साथ ही अफगानिस्तान में बदले हालात को लेकर भी चर्चा की है। नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है, उत्तर प्रदेश को मिले 2400 करोड़ रुपए। अब ये 2400 करोड़ रुपए क्यों मिले हैं? प्रदेश के साठ हजार गांवों में अगले साल दिसंबर तक शुरू हो जाएगा काम और ये काम होगा जल जीवन मिशन के तहत। तो जल जीवन मिशन क्या है ये जानते हैं। जल जीवन मिशन स्कीम की शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त 2019 के उपलक्ष्य में की थी। देश के लगभग 50% ऐसे ग्रामीण क्षेत्र हैं जहां अभी भी लोगों को पानी की समस्या होती है। उन क्षेत्रों में पीने के पानी को पहुंचाने के लिए मोदी ने इस स्कीम की शुरुआत की थी। जल जीवन मिशन स्कीम के लिए सरकार ने तीन दशमलव साठ लाख करोड़ का बजट प्रावधान किया था। स्कीम के माध्यम से छः करोड़ घरों में पानी पहुंचाया जाएगा। स्कीम के माध्यम से ग्रामीण क्षेत्रों के सार्वजनिक स्थानों पर भी जल कनेक्शन लगाए जाएंगे। अभी तक अट्ठारह दशमलव तीन तीन प्रतिशत ग्रामीण इलाकों में पानी का कनेक्शन प्रदान किया गया है। उत्तर प्रदेश में जल जीवन मिशन को रफ्तार देने की खातिर केंद्र सरकार ने चालू वित्त वर्ष 2021-22 के लिए 2400 करोड़ रुपए की धनराशि जारी की है। इस, इससे राज्य में 78 लाख ग्रामीण घरों में नल से जल का कनेक्शन मुहैया कराया जाएगा। दिसंबर 2021 तक राज्य के 60,000 से अधिक गांवों में पेयजल आपूर्ति की परियोजनाएं चालू हो जाएंगी। मिशन के तहत परियोजनाओं को पूरा करने के लिए राज्य सरकार के पास धनराशि की कमी नहीं पड़ेगी। चालू वित्त वर्ष के लिए राज्य के मद, मद में 10,870 करोड़ रुपए का आवंटन किया गया है, जबकि पिछले वर्ष चार सौ छाछठ करोड़ रुपए बचा हुआ है। राज्य के हिस्से की धनराशि को मिलाकर उत्तर प्रदेश के पास चालू वर्ष में 23,500 करोड़ रुपए से ज्यादा की धनराशि उपलब्ध हो गई है। उत्तर प्रदेश में सत्तानवे हजार गांवों के दो दशमलव तिरसठ करोड़ परिवारों में से केवल 32 लाख घरों में नल से जल की आपूर्ति होती है। जल जीवन मिशन की घोषणा से पहले राज्य में केवल 5 लाख से कुछ ही अधिक यानी दो फीसदी से भी कम घरों में नल कनेक्शन था।
नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है बिजनेस पेज से कि पीएम ने दिए लोकल को ग्लोबल बनाने के चार मंत्र। अब ये चार मंत्र कौन से दिए गए हैं ये भी हम देखेंगे। लोकल को ग्लोबल बनाने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चार मंत्र दिए हैं। उन्होंने कहा है कि निर्यात बढ़ोतरी के लिए सबसे पहले गुणवत्तापूर्ण और वैश्विक स्तर की मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देना होगा। फिर लॉजिस्टिक सुविधा बेहतर बनाने के लिए राज्य सरकारों को भूमिका निभानी होगी। तीसरे मंत्र के रूप में मोदी ने कहा कि केंद्र और राज्य सरकारों को कंधे से कंधा मिलाकर निर्यातकों के साथ काम करना होगा, तभी निर्यात में बड़ी बड़ी बढ़ोतरी हो पाएगी। प्रधानमंत्री का चौथा मंत्र था देसी उत्पादों के लिए बड़े से बड़ा अंतर्राष्ट्रीय बाजार खोजना। इन सब की बदौलत ही लोकल का स्वरूप ग्लोबल होगा। प्रधानमंत्री ने इस महीने आज़ादी के पचहत्तरवें महोत्सव पर भविष्य के विकास का रोड मैप तैयार करने का भी आह्वान किया है। अब इसमें जो उपाय बताए गए हैं, मैन्युफैक्चरिंग में इजाफा, लॉजिस्टिक लागत कम करना, सरकार की भागीदारी और भारतीय उत्पाद के लिए नए बाजार की खोज, दुनिया भर में भारतीय राजनयिक निर्यात बढ़ाने में करेंगे योगदान और खनन, कोयला, रेलवे, रक्षा जैसे नए क्षेत्रों में निर्यात को बढ़ावा। नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है कोरोना की वजह से माइक्रो एटीएम कारोबार को लगे पंख। तो सबसे पहले आप ये जानिए कि माइक्रो एटीएम क्या होता है। देखिए, माइक्रो एटीएम एक छोटी सी मशीन होती है। आप मार्केट जाते होंगे या कहीं पर भी शॉपिंग के लिए जाते होंगे तो आपने देखा होगा एक स्वाइप मशीन होती है। उस स्वाइप मशीन को ही माइक्रो एटीएम बोला जाता है। मशीन की तरह दिखती है ये, लेकिन मूलभूत बैंकिंग सुविधा प्रदान करने में सक्षम है। इस तरह के एटीएम बहुत फायदेमंद हैं जो लोग ऐसे लोगों की सुविधा प्रदान करते हैं जहां सामान्य एटीएम स्थापित नहीं किए जा सकते हैं। बैंक खाते खोलना, एटीएम कार्ड का उपयोग कर लेन देन, नकदी या जमा निकासी करते हैं। यानी कि जो लोग ये मशीन रखते हैं उनके पास आप पैसे जमा कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। आप ऐसे समझिए जैसे आप पेट्रोल डलवाने जाते होंगे तो ये स्वाइप मशीन उनके पास भी होती है। आप पेट्रोल डलवाते हैं तो आप अगर नगद भुगतान नहीं करते हैं तो आप अपने एटीएम कार्ड के माध्यम से, डेबिट कार्ड के माध्यम से उसका भुगतान करते हैं और वो पैसा सीधे उसके बैंक में चला जाता है। माइक्रो एटीएम में आधार नंबर दर्ज करने या अंगूठे या उंगली की पहचान सत्यापित होने के बाद यह आपके बैंक अकाउंट के डिटेल तक ले जाता है। इसके बाद उस अकाउंट से पैसे का भुगतान कारोबारी के अकाउंट में हो जाता है और वह ग्राहक को उस रकम का भुगतान कर देता है।
तो कोरोना की वजह से पिछले एक वर्ष में माइक्रो एटीएम की संख्या 50 फीसदी से अधिक बढ़ी है। आरबीआई के आंकड़ों के अनुसार पिछले वर्ष जून में देश भर में माइक्रो एटीएम की संख्या दो लाख पिचानवे हजार सात सौ पचास थी, जो इस वर्ष जून में चार लाख तिरपन हजार आठ सौ पचपन हो गई है। फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी क्षेत्र के विशेषज्ञों का कहना है कि परिचालन लागत काफ़ी कम होने से माइक्रो एटीएम काफ़ी तेज़ी से प्रचारित हो रहा है। इसके रखरखाव की जिम्मेदारी भी बैंक या वित्तीय संस्थान पर नहीं होती है। देश के कई हिस्सों में माइक्रो एटीएम लगाने वाली कंपनी रैपिडे फिनटेक के नेशनल बिजनेस हेड अंकित लोहाटी ने बताया है कि माइक्रो एटीएम से पिछले महीने चौबीस हजार करोड़ रुपए का लेन देन किया गया है और यह तेजी से बढ़ रहा है। ग्रामीण इलाके या छोटे शहरों के साथ बड़े शहरों में भी माइक्रो एटीएम का चलन बढ़ रहा है। और ये जो न्यूज़ है, दो वर्षों के कर्ज करीब सवा दो फीसदी सस्ता, इस न्यूज़ को हम पहले ही पेज में डिस्कस कर चुके हैं। और अब नेक्स्ट पेज पर आते हैं। नेक्स्ट पेज है हमारा एडिटोरियल पेज। तो पहला आर्टिकल है, भारत के लिए जरूरी होता ईरान का साथ, और ये आर्टिकल लिखा है नई दिल्ली स्थित ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन में रणनीतिक अध्ययन कार्यक्रम के निदेशक हर्ष वी पंत द्वारा। इस आर्टिकल में बेसिकली ये बताया गया है कि अफगानिस्तान में जो स्थिति पैदा हुई है उसके बाद भारत का ईरान के साथ संबंध मजबूत करना इस समय भारत की भी ज़रूरत है और ईरान की भी ज़रूरत है। हालांकि अफगानिस्तान में स्थिति अब पहले जैसी तो नहीं है, थोड़ी-थोड़ी सुधर रही है, लेकिन फिर भी भारत का ईरान के साथ संबंध मजबूत करना भविष्य के लिए इस समय सही साबित होगा। लेकिन एक इसमें अड़चन ये आती है क्योंकि ईरान पर अमेरिका ने कई तरीके के प्रतिबंध लगा रखे हैं, क्योंकि अमेरिका इसको कट्टरपंथी देश के रूप में मानता है, तो इस पर कई ईरान के साथ अमेरिका के संबंध भी अच्छे नहीं हैं। तो इसमें एक ये मुश्किल आ रही कि अगर भारत ईरान के साथ संबंध अच्छे रखता है तो कहीं ना कहीं अमेरिका को ये चीज़ नागवारा गुजरेगी। ईरान के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति इब्राहिम रईसी ने अपने पद की शपथ ग्रहण कर ली है, यानी कि 5 अगस्त को उन्होंने पद की अपने जो शपथ ग्रहण करी है राष्ट्रपति पद की। उनके शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होने के लिए भारतीय विदेश मंत्री एस जयशंकर भी तेहरान में उपस्थित रहे। अपने दो दिवसीय ईरानी दौरे पर एस जयशंकर इस आधिकारिक कार्यक्रम में शिरकत करने के अलावा कई द्विपक्षीय बैठकों में भी हिस्सा लेंगे। एक महीने के भीतर जयशंकर का दूसरा ईरान दौरा यही दर्शाता है कि तेहरान किस प्रकार से नई दिल्ली की प्राथमिकताओं में है। दरअसल मौजूदा वैश्विक भू राजनीतिक समीकरणों में ईरान की स्थिति जटिल होते हुए भी बड़ी महत्वपूर्ण मानी जा रही है। विशेषकर भारत के लिए ईरान की खासी अहमियत है, लेकिन इसमें कुछ पेच भी फंसे हुए हैं, जैसे अमेरिका ईरान के बीच उलझे हुए रिश्तों के कारण भारत के समक्ष अक्सर दुविधा की स्थिति बन जाती है। तो सबसे पहले हम ईरान के बारे में जान लेते हैं कि 1935 तक इसे फारस या पर, पर्शिया के नाम से जाना जाता था। इसकी राजधानी तेहरान है और यह देश उत्तर पूर्व में तुर्कमेनिस्तान, उत्तर में कैस्पियन सागर और अजरबैजान, दक्षिण में फारस की खाड़ी, पश्चिम में इराक और तुर्की, पूर्व में पश्चिम में इराक और तुर्की और पूर्व में अफगानिस्तान तथा पाकिस्तान से घिरा हुआ है। इसकी करेंसी है रियाल और राष्ट्रपति आपको पता चल गया इब्राहिम रईसी। यानी तीन चीज़ें मोस्ट इंपॉर्टेंट होती हैं, करेंसी, कैपिटल और वहाँ के प्रेसिडेंट। तो प्रेसिडेंट है इब्राहिम रईसी, कैपिटल है तेहरान और करेंसी है रियाल। वैसे तो भारत की विदेश नीति के लिए ईरान हमेशा से महत्वपूर्ण रहा है, लेकिन वर्तमान परिदृश्य में इसकी महत्ता और बढ़ गई है। यही कारण है कि ईरान को साधने के लिए भारतीय प्रयास यकायक तेज हुए हैं। इसकी सबसे बड़ी तत्कालिक वजह अफगानिस्तान है। वहां तेजी से बदल रहे समीकरणों में केवल ईरान ही ऐसा देश है जिस जिसका सोच भारत से बहुत मेल खाता है। अफगान अखाड़े में सक्रिय खिलाड़ियों में जहां पाकिस्तान और चीन एक पाले में है, वहीं रूस की स्थिति ना इधर और ना उधर की है। यानी कि वो फैसला नहीं ले पा रहा है कि वो तालिबान की तरफ जाए या फिर अफगानिस्तान की तरफ रहे। ऐसे में अफगान सीमा से सटे देशों में केवल ईरान का रुख ही भारत के अनुकूल है। देखिए, जो स्थिति अफगानिस्तान की है उसमें इस तरफ पाकिस्तान, चीन और इसके साथ ही वैसे देश भी हैं जो कहीं ना कहीं पाकिस्तान समर्थित हैं और इस पक्ष में भारत, ईरान, अमेरिका है। रूस की जो स्थिति है वो अभी स्थिति तय नहीं है, क्योंकि वो ये मान के चलता है कि अगर तालिबान पूरी तरीके से अफगानिस्तान पर कब्जा कर लेता है तो वो फिर तालिबान के साथ जाना पसंद करेगा। और यही स्थिति पाकिस्तान और चाइना की भी है और चाइना इसे फंडिंग भी कर रहा है। आगे आर्टिकल में बताया गया है कि दूसरे महत्वपूर्ण मसलों की कड़ी भी कहीं ना कहीं अफगानिस्तान से ही जुड़ी है। लैंडलॉक्ड यानी भू आबद्ध देश अफगानिस्तान और मध्य एशिया तक पहुंच बनाने के लिए भारत में चाबहार बंदरगाह परियोजना से जुड़ा है।
तो यहाँ पर दो पॉइंट हमें मिलते हैं। एक तो पहला पॉइंट है लैंड लॉक क्या होता है, लैंड लॉक, और दूसरा है चाबहार बंदरगाह परियोजना। तो सबसे पहले लैंड लॉक के बारे में जान लेते हैं। वह देश जिसकी सभी सीमाएं या तटरेखा केवल स्थल या किसी बंद सागर से मिलती हैं, उन्हें आप कह सकते हैं लैंड लॉक कंट्री कहते हैं। आंशिक रूप से मान्यता प्राप्त राष्ट्रों को मिलाकर विश्व में कुल सैंतालीस, फोर्टी सेवन लैंडलॉक देश हैं। उत्तरी अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के अंदर कोई स्थल यानी कि लैंडलॉक देश नहीं है। अब इसमें जो एक और पॉइंट हमारे लिए आया था, चाबहार बंदरगाह परियोजना। चाबहार बंदरगाह परियोजना के बारे में जान लेते हैं कि इसमें इस बंदरगाह का इस्तेमाल कच्चे तेल व यूरिया के परिवहन के लिए किया जाएगा। इसमें भारत की परिवहन लागत में काफ़ी बचत होगी। भारत का इरादा चाबहार में जो आप कह सकते हैं पट्टी है, सटे हुई पट्टी है, इस बंदरगाह का विकास विशेष इकाई एसपीवी के जरिए किया जाएगा और यह बंदरगाह ईरान के लिए रणनीतिक की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण होने के साथ ही भारत के लिए भी महत्वपूर्ण है। इसके माध्यम से भारत के लिए समुद्री और सड़क मार्ग से अफगानिस्तान पहुंचने का मार्ग प्रशस्त हो जाएगा और इस स्थान तक पहुंचने के लिए पाकिस्तान के रास्ते की आवश्यकता नहीं होगी। चाबहार ईरान के सिस्तान और बलूचिस्तान प्रांत का एक शहर है। यह एक मुक्त बंदरगाह है जो ओमान की खाड़ी के किनारे स्थित है। यह ईरान का सबसे दक्षिणी शहर है। इस नगर के अधिकांश लोग बलूच हैं और बलूची भाषा बोलते हैं। इतिहास में जाएं तो मध्ययुगीन यात्री अल बरूनी ने चाबहार को भारत का प्रवेश द्वार मध्य एशिया से कहा था। नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं कि पश्चिमी एशिया के भू राजनीतिक परिदृश्य को लेकर अफगानिस्तान में अफगानिस्तान में बदल रहे समीकरण हो या फिर पाकिस्तान को दरकिनार करते हुए अफगान और मध्य एशिया तक पहुंच पहुंच बनाने का मामला या फिर भारत की ऊर्जा सुरक्षा, इन सभी पहलुओं के लिहाज से ईरान का साथ भारत के लिए बहुत ज़रूरी है। इसके लिए भारत के प्रयास तो सही दिशा में है, लेकिन इसके साथ ही उसके समर समक्ष ईरान की कहानी से जुड़े अन्य किरदारों को साधने की चुनौती भी उतनी ही बड़ी है। उम्मीद है कि भारतीय कूटनीति इस दुविधा और धर्म संकट का कोई न कोई समाधान निकालेंगे। तो इसमें आपको कई पॉइंट मिल गए जानने के लिए। अब नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है हमारा शेयर बाजार की बढ़ती चमक। तो ये आर्टिकल लिखा गया है शेयर बाजार में जिस तरीके से तेजी आई है तो वो कहीं ना कहीं विश्व में भारत की आर्थिक स्थिति को मजबूत करता है और ये आर्टिकल लिखा है अर्थशास्त्री जयंती लाल भंडारी द्वारा। इस आर्टिकल में बताया गया है कि इस समय दुनिया भर में विकासशील देशों के शेयर बाजारों की तस्वीर में भारतीय शेयर बाजार की स्थिति शानदार दिखाई दे रही है। भारतीय शेयर बाजार का चमकीला परिदृश्य निवेशकों, उद्योग, कारोबार और सरकार तीनों के लिए लाभप्रद है। अगर हम बात करें पिछले साल की तो 23 मार्च 2020 को जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज 30 शेयरों वाला सेंसेक्स आप कह सकते हैं कि पच्चीस हजार नौ सौ इक्यासी अंक पर था, वो 2021 में चौवन हजार सात सौ सत्रह पहुंच गया और 2021-22 के पहले चार महीनों यानी अप्रैल से जुलाई में शेयर बाजार में निवेशकों ने 31 लाख करोड़ रुपए की कमाई की हुई है और पिछले वित्त वर्ष 1.4 करोड़ से ज़्यादा डीमेट खाते भी खुले हुए हैं और डीमेट खातों की संख्या हो गई है 6.5 करोड़। आगे बताया जा रहा है कि भारत की सूचीबद्ध कंपनियों का कुल बाजार पूंजीकरण देश के सकल घरेलू उत्पाद से ज़्यादा हो गया है, यानी कि जीडीपी से ज़्यादा हो गया है। तो अब हम यहाँ पर सबसे पहले जानेंगे जीडीपी क्या होता है। जीडीपी किसी देश की सीमा में एक निर्धारित समय के भीतर तैयार सभी वस्तुओं और सेवाओं के कुल मौद्रिक या बाजार मूल्य को सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी कहते हैं। यह किसी देश के घरेलू उत्पादन का व्यापक मापन होता है और इससे किसी देश की अर्थव्यवस्था की सेहत का पता चलता है। अगर हम बात करें कि भारत सरकार ने यह जानकारी दी है कि सरकारी डेटा के मुताबिक जनवरी से मार्च 2021 तिमाही में भारत की जीडीपी ग्रोथ एक दशमलव छह फीसदी रही है। चौथी तिमाही की ग्रोथ पिछली 2021, सॉरी, 2021 की अक्टूबर दिसंबर की तिमाही से दशमलव पाँच फीसदी की बढ़ोतरी पर रहा है। आगे बताया जा रहा है कि सकल घरेलू उत्पाद या जीडीपी एक अर्थव्यवस्था के अधिक प्रदर्शन का एक बुनियादी माप है। जीडीपी जो है वो अर्थ अर्थव्यवस्था के आर्थिक प्रदर्शन का एक मापक है। यह एक वर्ष में एक राष्ट्र की सीमा के भीतर सभी अंतिम माल और सेवाओं का बाजार मूल्य है। जीडीपी को तीन प्रकार से परिभाषित किया जा सकता है, जिसमें से सभी अवधारणात्मक रूप से समान हैं। आगे बताया जा रहा है कि देश में शेयर बाजार के तेजी से आगे बढ़ने के कई कारण दिखाई दे रहे हैं। निवेशक यह देख रहे हैं कि कोरोना की चुनौतियों के बीच 2021-22 में भारतीय अर्थव्यवस्था की विकास दर 8 से 9 फीसदी पहुंच सकती है। वहीं भारत समेत दुनिया भर के केंद्रीय बैंकों ने बाजार में बड़ी मात्रा में पूंजी डाली है और निवेशक यह भी देख रहे हैं कि करीब छह फीसदी से अधिक मुद्रा प्रसार के बीच फिक्स्ड डिपॉजिट पर प्राप्त होने वाला लाभ शेयर बाजार से कम है। तो सबसे पहले मुद्रा प्रसार, मुद्रा प्रसार जानते हैं क्या होता है कि वह स्थिति है, मुद्रा प्रसार वह स्थिति है जब मुद्रा व साख की मात्रा में उपलब्ध वस्तुओं के सापेक्ष अधिक वृद्धि होती है। इसके परिणाम स्वरूप सामान्य कीमत स्तर में निरंतर एवं काफी अधिक वृद्धि होती है। अब यहाँ पर फिक्स्ड डिपॉजिट के बारे में जान लेते हैं। आपको पता ही होगा एफडी, जब आप कोई रकम बैंक में एक निश्चित अवधि के लिए जमा करते हैं, यानी कि उस अवधि में आप उसको अगर पैसे को निकालते हैं तो आपको कम ब्याज मिलेगा और शायद कुछ पेनाल्टी भी लगती है, तो इसलिए उस धन को एफडी बोला जाता है, यानी फिक्स डिपॉजिट, फिक्स डिपॉजिट जब आपकी पूंजी को कुछ समय के लिए लॉकिंग पीरियड में रखा जाता है। आगे बताया जा रहा है कि वित्त, चालू वित्त वर्ष के बजट में सरकार ने वृद्धि दर और राजस्व में बढ़ोतरी को लेकर जो एक बड़ा रणनीतिक कदम उठाया है, उससे भी शेयर बाजार को बड़ा प्रोत्साहन मिला है। दरअसल वित्त वर्ष, वित्त मंत्री ने बजट के, बजट में प्रत्यक्ष करों और जीएसटी में 22% बढ़ोतरी का अनुमान लगाया था। विनिवेश से प्राप्त होने वाली आय का लक्ष्य एक दशमलव सात पाँच लाख करोड़ रुपए रखा गया है। वित्त मंत्री ने राजकोषीय घाटे को जीडीपी के छह दशमलव आठ फीसदी तक विस्तारित करने में कोई संकोच नहीं किया है। अब यहाँ पर हमें विनिवेश जानना होगा कि विनिवेश क्या होता है। तो विनिवेश जान लीजिए। विनिवेश से आशय किसी देश की सरकार, किसी उद्योग या किसी कंपनी का योजनाबद्ध रूप से आर्थिक बहिष्कार करने से है ताकि उसे अपनी नीतियों को बदलने के लिए विनिवेश विनिवेश किया जा सके। किसी सरकार में विनिवेश करने का उद्देश्य उस सरकार को बदलकर नई सरकार लाना भी हो सकता है। वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में 1996 में जीवी रामाकृष्णन के नेतृत्व में एक गैर संवैधानिक व सलाहकारी प्रकृति का विनिवेश आयोग स्थापित किया गया था तथा वित्त मंत्रालय के अंतर्गत वर्ष 1999 में एक बड़े कदम के रूप में विनिवेश विभाग स्थापित किया गया था। फिर जान लेते हैं कि राजकोषीय घाटा क्या होता है। सरकार की कुल आय और व्यय के अंतर को राजकोषीय घाटा कहा जाता है। राजकोषीय घाटा आमतौर पर राजस्व में कमी या पूंजी व्यय के अत्यधिक वृद्धि के कारण होता है। राजकोषीय घाटे की भरपाई आमतौर पर केंद्रीय बैंक यानी कि रिजर्व बैंक से उधार लेकर की जाती है। इसके लिए छोटी और लंबी अवधि के बॉन्ड के जरिए पूंजी बाजार से फंड जुटाया जाता है। आगे आर्टिकल में बताया जा रहा है कि निसंदेह इस समय भारत में शेयर बाजार के तेजी से आगे बढ़ने की संभावनाएं दिखाई दे रही है, लेकिन जिस तरह लंबे समय से सुस्त पड़ी हुई कंपनियों के शेयर की बिक्री कोविड 19 के बीच तेजी से बढ़ी है, उससे शेयर बाजार में जोखिम भी बढ़ गया है। इसका सबसे अधिक ध्यान रिटेल निवेशकों को रखना होगा। ऐसे में शेयर बाजार में हर कदम फूंक फूंक कर रखना जरूरी है। शेयर बाजार की ऊंचाई के साथ सभी छोटे इकाइयों के हितों और उनकी पूंजी की सुरक्षा का भी ध्यान रखना जरूरी है। सरकार द्वारा शेयर और पूंजी को मजबूत बनाने की डगर पर आगे बढ़ने के लिए सेबी की भूमिका को भी प्रभावी बनाया जाना चाहिए। नेक्स्ट आर्टिकल है पीछे लौटता चीन। पहले ही पेज पर हम इसे डिस्कस कर चुके हैं, इसलिए इसे हम डिस्कस नहीं करेंगे। देखिए इंटरनेशनल पेज में एक न्यूज़ है हमारे लिए कि अमेरिका की ईरान की अमेरिका की ईरान की नई सरकार से परमाणु वार्ता पर वापसी की अपील। अमेरिका ने ईरान में राष्ट्रपति इब्राहिम रईसी के नेतृत्व में बनी नई सरकार से अपील की है कि वो 2015 में हुई परमाणु डील का दोबारा वापसी के लिए वार्ता में शामिल हो। अमेरिका की तरफ से ये बयान ऐसे समय आया है जब राष्ट्रपति रईसी ने ईरान से प्रतिबंधों को हटाने वाले किसी भी प्रस्ताव का समर्थन करने की बात कही है। इब्राहिम रईसी इसी वर्ष 18 जून को देश के राष्ट्रपति पद के लिए चुने गए थे। उन्होंने 5 अगस्त को राष्ट्रपति पद और गोपनीयता की शपथ ली है। उनके शपथ लेने के बाद अमेरिकी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता नेड प्राइस ने एक प्रेस ब्रीफिंग में कहा कि हमारा संदेश ईरान के नए राष्ट्रपति इब्राहिम रईसी के लिए भी वही है जो उनके पूर्व के राष्ट्रपति के लिए था। अमेरिका अपनी राष्ट्रीय सुरक्षा और अपने सहयोगियों के हितों की रक्षा करता रहेगा। अमेरिका को उम्मीद है कि ईरान की नई सरकार इस मौके का फायदा उठाएगी और तनाव कम करने के लिए कूटनीतिक समाधान तलाशेगी। तो ये आज का 7 अगस्त 2021 का Dainik Jagran का राष्ट्रीय संस्करण था। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।